नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूटूब चैनल टैली विद पवनसर पर सवागत है और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक इंट्रोडक्टरी वीडियो इसके अंदर हम आपको केवल एक सूचना देना चाहते हैं आज के इस वीडियो को बनाने का उदिशे आपको टैली पढ़ाना नहीं है केवल ये जानकारी देना है कि टैली कंपनी एक नया माइक्रो टीडियस सर्टिफिकेशन शुरू करने जा रही है और ये मैं कहूंगा क्योंकि आज दस्तारीख है तो ये कल सुरू हो चुका है तो ये ऐसा इनफोर्मेशन हम आपके साथ शेर करना चाते हैं कि यदि आप में से कोई ऐसा स्टूडेंट्स हैं अकाउंटेंट्स हैं जो टीडियस सब्जेक्ट के अंदर एक्सपर्ट होना चाता है या फिर मैं दूसरे सब्दों में कहूं कि इसके बारे में बताओं तीडियस माइक्रो सर्टिफिकेशन कोर्स ये टैली प्राइम के अंदर आपको करवाये जाएगा और इसी महीने ये कोर्स शुरू हो जाएगा अठारा तारिक से इसकी 18 डेसमबर से इसकी क्लासिज लगनी शुरू हो जाएगी और इस सर्टिफिकेशन कोर्स की मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है और ये मैं आपको आगे समझाऊंगा क्यों मैं ऐसी बाते बोलू हो कि ऐसा इस सर्टिफिकेशन कोर्स में क्या आपको दिया जा रहा है वटेवर जो भी आपको TDS से सम्मंदित चाहिए वो सब कुछ इस कोर्स के अंदर आपको मिलेगा और इस कोर्स का एक खास बात है कि आज तक तो आप केवल हमारे से पढ़ते आ रहे थे इस कोर्स में आप टेली कमपनी वो टेली कमपनी जिसे ने सौफ्टेर बनाया उस कमपनी के एक्सपर्ट बंदों से भी लाइव ट्रेनिंग ले सकते हैं तो ऐसी धेरो बाते इस कोर्स में आपको बताई जा रही है इस वीडियो के माध्यम से मैं केवल शुरुआत में दो-तिन बाते आपसे करना चाहूंगा फिर मैं आपको लेके चलूँगा क्या कुछ आपको मिलेगा पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये एक best course है और एक best tedious professional बनने के लिए आपको कम से कम मैं कहूँगा कि हमारे institute से जो courses करवाई जाते हैं उनमें जो minimum course जो charge की जाती है वो है 5100 ये इसका best price है लेकिन आज अगर आप इसका admission करवाते हैं आपको 24 hours दिये जा रहे हैं आज 11 तारिक है और आज अगर आप इसका admission करवाते हैं तो मैं आपको आज 11 और 12 तारिक भी साथ में दे रहा हूँ ये लो बातों बातों में हमने आपको एक दिन और दे दिया कि आप अगर 12 तारिक तक admission करवाते हैं तो आपको केवल और केवल 1,999 सुना आपने मैंने क्या का कि केवल 1,999 रुपे में आपको ये training प्रोवाइड की जाएगी और ये जो best price आपके लिए हम लोग लेकर आए हैं ये केवल हमने ये मन बनाया कि केवल आपका single day का है अगर आप इस मोके से चूग गए तो फिर आपको full face pay करना पड़ेगा तो मेरा आपसे सवाल है कि यदि आप एक tedious professional personality बनना चाते हैं तो इस वीडियो को आन्द तक जरूर देखें और इस वीडियो में टेली company जो आपको training प्रोवाइड करेगा उसके बारे में मैंने बहुत कुछ बताया है लास्ट में भी बताया है और शुरू में अब भी बता रहा हूं कि company की तरफ से जो आपको training मिल रहा है वो training तो आपका है लेकिन मेरे जो student है वो मेरे से एक ही सवाल पूछ रहे हैं कल से के sir आप भी training देंगे ना तो मैं आपको promise करता हूं कि मैं भी आपको training दूँगा और मैं भी आपको अपनी training के वीडियो प्रोवाइड करूँगा और वो भी केवल इतनी फीस में जो अभी मैंने या पर आपको बताया केवल एक हजार नो सो निन्यान में तो आपका time शुरू होता है अब ये वीडियो आन्त तक दे आप इस मौक्य को हाथ से जाने ना दे और आएए अब चलते हैं अपने मुख्य मुद्दे के उपर और ये है आज का हमारा वीडियो जो आपके लिए तयार किया गया है तो लीजिए सबसे पहले मैं आपको टेली एजुकेशन की वेबसाइट पर ले करके चलता हूँ गूगल करोम को चलाते हैं और आप गूगल में जाकर के जस्ट आप टाइप करेंगे टेली एजुकेशन और जो पहला लिंक आएगा वो most probably संभावना है के टेली एजुकेशन का ही आएगा तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे अब जैसे आप क्लिक करेंगे तो टेली एजुकेशन का होम पेज आपके सामने आपको नजर आएगा यह टेली एजूकेशन का होम पेज है और इस समय टेली कमपनी खुद भी परमोट कर रही है इस सर्टिफिकेशन को और यहां पर कुछ बाते में आपको मार्क करके बताना चाहूंगा कि आप खुद पढ़ सकते हैं कि टेली जो परमोट कर रहा है लर्निंग फ्रों एनिवेर एनि टाइम कभी भी कहीं भी इट मिंज अब आप कहीं से कभी भी टेली को सीख सकते हैं चाहे आप जो में हैं घर पर हैं आउस वाइफ हैं तो आपके लिए आप टेली सीखना बेहत आसान हो गया है अब जो काम मैं आपको इस वीडियो में करके दिखा रहा हूं तो यहीं काम आप अपने मोबाइल फोन लैप्टोप या डेक्स्टोप के दवारा कर सकते हैं और टेली एजुकेशन लॉंचिज इस फर्स्ट एवर माइक्रो सर्टिफिकेशन कोर्स टेली कंपनी पहली बार यह माइक्रो सर्टिफिकेशन कोर्स लॉंच कर रही है और ये एक ऐसा certification course होगा जिसके अंदर आपको digitally e-contents, live training और साथ के साथ फिर assessment के पस्चात आपको certification भी provide किया जाएगा तो आएए देखते हैं कि इस TDS micro certification में company के दवारा हमें क्या क्या चीज़े दी जा रहे हैं तो मैं यहाँ पर अपना account एक बार आपको login करके दिखाना चाहूँगा तो आएए login बटन पर click करते हैं अब यहाँ से आपको login बटन पर click करना है और जैसे आप login बटन पर click करेंगे तो कुछ credential है आपका ID पासवर्ड मांगा जाएगा यह ID पासवर्ड आपको टेली कंपनी के तरफ से मिलेगा जैसे आप इस certification course में enrollment लेते हैं तो आपकी email ID पर टेली कंपनी की तरफ से एक email आएगा जिसके अंदर आपका ID और पासवर्ड लिखा होगा वो ID और पासवर्ड आप यहाँ पर भर सकते हैं लीजे मैं एक बार आपको अपने एक students का email दिखाना चाहता हूं कि कल जिन बच्चों के हमने enrollment डाले थे तो उनके पास कंपनी की तरफ से इस तरह का email आया हुगा और इस email के अंदर यहाँ पर आपका user ID और यहाँ पर आपका password लिखा होगा और password जैसे के लिखा हुआ है के case sensitive है मतलब जैसा यहाँ पर लिखा होगा चोटे अक्सरों में बड़े अक्सरों में बिल्कुल वैसा ही आपको mention करना है तो यह काम करने के बाद जब आप ID और password भर देंगे लाइये मैं अपना भर के लिखा देता हूँ तो आप Kelly के portal पर आजेंगे यह इस तरह से यहाँ पर आपका नाम आएगा और यहाँ पर students लिखा होगा हम लोग partner है तो हमारे में आरे TSE partner और इस तरह से आपको यहाँ पर click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे तो next जो screen है वो आपके सामनी यह आएगा अब यहाँ पर काफी सारे detail आपको नजर आ रहा है क्योंकि यह partner का account है मैं यहाँ से आपको सुझाओ दूँआ कि आप अपने computer में क्या करेंगे आपको यहाँ से choose करना है e-contents और जैसे आप e-contents बटन के उपर click करेंगे ज्यान दे लिजी आराम से के आप कहाँ पर click करेंगे आपको click करना है e-contents पर और e-contents पर जैसे ही आप click करेंगे तो next जो screen आपके सामने appear होगा वो होगा यह देखिए मैं click करके दिखा रहा हूँ यहाँ पर ही content में आपको courses के नाम दिखाई दे रहे हैं तो जिस course के अंदर आपका enrollment है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा अब यहाँ से आप ले सकते हैं certification on TDS क्योंकि हम लोग TDS की बात करें लेकिन आपने यदि अपनी ID पर टेली कंपनी के अन्य courses में भी अगर registration करवा रखा है तो वो सभी courses के e-contents आपको इखटे यहाँ पर नजर आएंगे और यदि आपने केवल TDS में registration करवा रखा है तो आपको केवल TDS का e-contents आपको नजर आएगा और यदि मालनीजिया आपने टेली कंपनी से enrollment तो कई certification course में करवा रखे हैं लेकिन उनके लिए आपने अगर अलग-अलग email ID का इस्तेमाल किया है तो उन email ID के अनुसार ही आपको यहाँ पर e-contents नजर आएंगे लिजिए मैं certification on TDS बटन के उपर क्लिक कराऊं और जैसे मैं certification on TDS बटन के उपर क्लिक करूंगा तो next मेरे को यह दिखाई देगा कि इसके अंदर क्या क्या चीज़े आपको मिलने वाली है तो आप यहां से पढ़ सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है उपर से पढ़ना शुरू करिए लिजिए यहां से क्या कह र प्रोफेशनली लोग काम करते हैं तो उनके सामने किस तरह की समझ्चाइं आती है और वो काम आपको किस तरह से करना है अगर मैं बता हूं तो यह वाला section मुझे बहुत पसंद है क्योंकि यह condition के अनुसार काम करता है और उसके बाद में अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख पा रहे हैं वीडियो डाला गया है about the course and learning objective उसके बाद में introduction TDS वीडियो दिया गया है और उसके बाद में explaining TDS प्रोसेस दिया गया है और मैं साथ के साथ यह कहना चाहूंगा कि कल यहां पर केवल दो वीडियो थे कल 9 तारिक थी आज 10 तारिक है और आज आप यहां पर देख पा रहे हैं कि यहां पर टोटल अभी तक 5 वीडियो आ चुके हैं तो यह बेहद खुशी की बात है कि जैसे जैसे company इन से समन्दित वीडियो तयार कर रही है साथ के साथ आपके portal पर upload कर रही है तो इन में से आपको इनके बारे में आपको बताना चाहूंगा कि यह दि आप इनको एक्सप्लोर करके देखना चाहते हैं तो आप open e-content button के उपर क्लिक करें और जैसे आप open e-content button के उपर क्लिक करते हैं तो इसके बाद में next आपको क्या नज़र आएगा यह इस तरह से नज़र आएगा यह आपका dashboard है और यहाँ पर आपको जो है सामने अगर मैं बात करूं तो यह आपका performance बताएगा कि last one month में आपका performance रहा है तो अब मैं सिधा बुक पर जाना चाहता हूं तो मैंने यहां से right side में जो मुझे बटन नज़रा रहा है content तो मैं content के उपर क्लिक करूंगा या आप इस बटन के उपर भी क्लिक कर सकते हो more item पर और जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो content में से आपको अपनी library जहां पर आपके ebooks और जहां पर आपके वीडियो रखे हुए है उस location पर जाने के लिए आपको क्या लेना है माई library लेना है और जैसे आप माई library पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपकी इस id पर जितने भी ebooks कंपनी की तरफ से आपको मिले हैं वीडियो आपको मिले हैं वो सब आपको नजर आ जाएंगे हम लोग टैली के partner है तो हमारे पास तो मैं कहूंगा कि बुक्स का और वीडियो का मतलग कमी नहीं है यह सारे वीडियो जो आप देख रहे हैं यह वाले या एक बुक्स यह सारे टीडियस के हैं तो इसमें से मैं के बड़ टीडियस को देखना चाहता हूं तो मैं सर्च लगाना चाहूंगा मैंने यहां से TDS लिया और TDS का जैसे मैंने सर्च लगाया तो जिन-जिन बुक्स के अंदर वीडियो के अंदर TDS का जानकारी दिया गया है वो आपके सामने नजर आ गया अब हम यहां पर बात करेंगे इन की तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको one by one बताना चाहूंगा कि अगर हम इसके बारे में पढ़ाई करना चाहते हैं तो यह जो आइकन यहां पर दिये गए दो आइकन आपको नजर आ रहे हैं यह जो बुक्स के आइकन है यह हमारी complete e-books है देखें आप लोग यह complete e-books हैं दोनों की दोनों लिखा हो है साथ में और यदि आप इनको देखना चाहते हैं पढ़ना चाहते हैं तो जस्ट आपको इसके उपर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करेंगे तो लीजिए अब जो next page आपके सामने आ रहा है उस next page पे आपको सूचना ही नजर आएंगी books के रूप में और अब आप यहां से यह सारी सूचना पढ़ सकते हैं जिस तरह से हम लोग किसी book का hard copy पढ़ते हैं उसी परकार से आप इन सूचनाओं को पढ़ सकते हैं अब सबसे पहले में यह मेरा book complete open हो गया है मैं आपको content से content जो option दे रखा है cover page पे लेके चलता हूँ और यह हमारा cover page है आप अगले page पे जाना चाहते हैं तो यह आपका next button है और इस तरह से आप navigate कर सकते हैं books को जिस तरह से आपके हाथ में एक book होती है आप उसको पढ़ते हैं तो उसी तरह से आप इस किदाब को पढ़ सकते हैं अगर आप इसको बढ़ा करके देखना चाहते हैं तो आप यहां से बढ़ा कर सकते हैं यह लिजी अब एक एक चीज़ के बारे में आप पढ़ सकते हैं यह आपका टी ओसी है कि इस topic में आपको क्या-क्या पढ़ाया जाएगा complete है आप यहां से देख सकते हैं मैं भी से इस मार करना चाहूंगा कि आपको पता है कि करोना काल का साल चला हुआ है और करोना काल में 14 महीं से TDS के नए रेट अपलाई हुए थे तो वो रेट इसमें अपडेट कर दिये गए हैं ओके तो यह सारी बाते जो बहुत जरूरी है वो सब इसमें आपको पढ़ाई जाएंगी और आए आगे बढ़ते हैं उपर कर ले तो मैं आपको अगर हम बात करें तो TDS जो डिडेक्ट क किया जाएगा उसके बारे में यहां पर complete detail है अगर मैं तोड़ा साब को बताऊं कि booking of expenses in the purchase voucher subject partly मतलब अगर full bill amount पे ना लगा करके किसी उसके हिससे पर अगर TDS काटना हो और खर्चा पहले गुक करना और TDS बाद में काटना हो multiple expenses का TDS काटना हो TDS lower rate पे जीरो rate पे काटना हो higher rate पे काटना हो और यह जितनी बात आप यहां पर देख पा रहे हैं वो सारी बात इस course में आपको पढ़ाई जाएंगी और देख दीजिए जो यहां पर है आप देख सकते हैं कि एक चीज़ को और उसके बाद में फिर जो TDS की जो रिपोर्ट होती है वो सारी चीज़ों की जानकारी आपको यहां पर मिलेगी अगर आप यह जो साइड में दे रखाए पैनलिस को अटाना चाहते हैं तो इस बटन पर क्लिक कर दें अगर आप इसको फुल मतर फुल स्क्रीन पर लेना च चाहते हैं यह लिजी छोटा करना चाहते हैं वापिस पिछी अटना चाहते हो और यह लिजी वापिस मेन्यू को चाहते हो अब इसका जो मज़ेदार चीज है वो यह है कि आप यहां से जब इसको बुक को पढ़ना शुरू करते हैं तो आप किसी भी पेज को कभी भी लिए आप यहां पर सुरुवात में पढ़ाई करें सुरू से आपको लग रहा है कोई मुझे विसेश टोपिक पर जाना है यह देखिए कितना बड़ा आप इसको कर सकते हो आराम से पढ़ सकते हैं आप यहां पर क्लिक कर सकते नीचे यह थमनेल्स में पेज को शो करेगा इस यह प्रोसेस है कि TDS का प्रोसेस चार्ट, ओके, और इसके अलबा अगर मालीज आप किसी दूसरे पार्ट पर जाना चाहते हैं लेसन पर तो कंटेंट पर आप जाएंगे, सारे लेसन्स आपको यान जराएंगे, आप डारेक्ट ली जा सकते हैं, और इसके विशेस बात है कि जिसे मालो कोई भी लेसन अगर कंपलीट होता है तो उसके बाद में क्विस दिया गया, बेसिक्स ट्रांजेक्शन से हैं, यदि इंट्रोड़क्शन टू टीजस है, बेसिक कंसाफ्ट है, टीजस का प्रोसेस क्या होता है, टीजस को टैली प्राइम में कैसे सोल्ड करेंगे बेसिक्स ट्रांजेक्शन से एडवांस ट्रांजेक्शन है तो जैसे बेसिक्स ट्रांजेक्शन में क्या क्या आप यहां से भी देख सकते हैं यह रख यह सारी बाते बेसिक्स ट्रांजेक्शन की है जब आप बेसिक ट्रांजेक्शन का टोपिक कंप्लीट कर लेते हैं तो तो गया Demonstration of the PDF आप वापीस आना चाहते हैं तो back to library कर सकते हैं या वापीस आपी content पर आ सकते हैं लिजे मैं back to library बटन पर क्लिक करा हूँ और यह जो मैंने आपको बताया अगर इस page के मैं आपको total इस book के समाचाओं इस book के अगर मैं आपको total pages बताओं तो यह around जो है more than 250 pages का book है मतलब अब तक अगर आपने किसे institute के अंदर अगर TDS सिखा है तो मुझे नहीं लगता कि इतने आप बड़े scale पर इतने large scale पर TDS का जो है topic तैयार किया गया देखिए मैं दिखाना चाहूंगा एक बार आपको मैं सबसे last मिले के जा रहा हूं और conclusion पर conclusion पर जब आप जाते हैं तो मैं सिर्व आपका ध्यान चाहूंगा कि एक बार आप pages की तरफ ध्यान दे pages हो चुके आपके 253 ओके तो एक कितना बड़ा book आपको तैयार किया जा रहा है और इसको मैं ebook बोलूँगा क्योंकि यह आपके mobile में या laptop में या computer में नहीं open हो सकता है यह download नहीं होगा हाँ mobile में एक सुविदा विश्येस है कि आप इसका app इंस्टाल करके और एक बार उसको download कर सकते हो और उस app के अंदर ही offline भी आप इसको पढ़ सकते हो यह बात भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि always internet की आवश्यक्ता भी नहीं है एक बार mobile map install करें और उसके बाद में आप उसको download करने book को और फिर आप ऐसी जंगर पर बैठके भी इसको पढ़ सकते हो जहां पर internet का सुविदा नहीं है आईए अब मैं आपको case study पर लेके चलता हूं कि जब student जब विद्यार थी या एक फ्रेशर accountant किसी company में जाता है तो उसके सामने समझ्या आती है कि जब वह company में काम कर रहा है और उसके सामने condition रखी जाती है कि आप इस तरह से काम करके दिखाएं तो उसको वहाँ पर बड़ी समझ्या आती है तो वह समझ्या आपको ना आए तो company ने आपके लिए 30 case study तयार करके दिया इस e-book के अंदर तो यह यह वाला e 30 जो है मैं आपको दिखाना चाहूंगा content से लिजे cover page पे चलते हैं और cover page से मैं next ले रहा हूं और यहाँ पर आपको जो case study नजर आएंगे वह 30 आएंगे तो यह 30 case study है वह आपको one by one sold करके दिखाए जाएंगे यह तरह से condition मालो कि आपके सामने condition रखी गई है कि आगर ऐसा ह हुआ यह हुआ तो यह काम आप किस तरह से करेंगे एक तरह से पढ़ाई के साथ साथ यह आपका क्या है एक तरह से practical है कि जो आपने सिखा वह आपको कितना आया है ओके आप जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर understanding basic concept of TDS यहाँ पर बताया गया कि J.M.B.S. services running business in Delhi और उसने expenses book किया है 50,000 का और TDS का rate है 10,000 का तो यह बता रहा है कि इस section में कौन सा nature of payment डिडेक्टर डिडेक्टर का टाइप देखिए यह जो blank रखा गया है यह आपको भरना है ठीक है इससे क्या होगा कि आपका knowledge check होगा और यह सारी बाते आपको one by one पढ़ाई जाए तो आईए last में चलते हैं और इस तरीके से तकरीबन जो है more than 70 pages का यह e-book आपको दिया जाएगा और जैसे जैसे इनको पढ़ाया जाएगा जैसे मैं आपको बता चुका हूँ के company के जो expert trainer है वो आपको पढ़ाएंगे और जैसे जैसे वो lesson तैयार होंगे तो यह content और content के ब वीडियोज आपको मिलेंगे English में भी मिलेंगे Hindi में भी मिलेंगे आईए अब आपीस आते हैं back to library और back to library में आने के बाद अब मैं आपको दो बुक के बारे में बता चुका हूँ और अब मैं आपको कुछ वीडियोज दिखाना चाहूँगा कि कितने मतलब high quality educational वीडियोज तैयार किये गए हैं और वीडियोज में मैं फिर से रिपीट करा हूँ कल हमें क्यों यहाँ पर दो वीडियो नजर आ रहे थे आज यहाँ पर पांच हो चुके हैं इतमिस यह लगातार बढ़ाए जाएंगे चलिए about the course learning and objective को मैं लेके एक बार वीडियोज को आपको दिखा किया गया कितना मतलब highly qualified video वेस्ट कंटेंट हैं यह लिए अब और दापोर्स and learning objectives start learning hello learners we welcome you to the program on TDS with Tally Prime tax detected at source or TDS refers to the means of a collection of tax on income in India the government of India uses TDS as a tool to collect tax and minimize tax evasion this for our course देखिए जिस तरीके से वीडियो त्यार किया गया है अगर आप background music चाते हैं यह button देदेया घरा है background music पर जायेगा अगर आप caption देखना चाते हैं तो यहाँ पर click कर दीजिए अगले वीडियो पर जाना चाहते हैं और आपको speed अपने अनुशार set चरनी है तो यहाँ क्लिक कर दो और अगर आप देखना चाहते कि मैं यहां पर क्या-क्या काम कर सकता हुआ नेविगेशन के लिए कि उफ्सन है तो आप यहां क्लिक कर दीजिए यह लिजिए किन बटन का क्या काम होता है आप यहां से समझ सकते हैं और जब इस तरह से यह एक मिनसे 27 सेकिंड का वीडियो है जब यह वीडियो कंप्लीट हो जाएगा तो आपने आप यह आपके सामने यह next बटन के उपर मार्क कर दिया जाएगा और जैसे आप next बटन पर क्लिक करेंगे तो यदि इस सीरीज में अगला वीडियो डाला गया तो आप अगला भी देख सकते हो लि से इंटर्डूस करवाए जाएगा अब आप यहां पर जो नेक्स वीडियो देखेंगे वो टीडियो के टीडियो के इंट्रोडक्शन से संबंदीत रहेगा तो इस तरीके से बहतरीन वीडियो आपके लिए तैयार किये गए हैं लाइए मैं एक बार आपको सुनाना चाहू क्यों से लिएब आपके लाइए मिलीज देखेंगे लाइएह लिए टाम एलिएगा लिए टूम टीडियो के लिए इन न्वाट टीडियो से पर इंट्रक्शन से थीडियो वीडियो अगर मैं आपको वापीस लेके चलता हूं तो आप मैं आपको एक बहुतरीन वीडियो यहां पर दिखाना चाहूंगा जो मेरे को बहुत अच्छा लगा इस अंडर्स्टेंडिक टीजिस रेट्स रेट्स अग्जमस तो इस वीडियो के अंदर इस एक ही वीडियो के अंदर काफी सारे सब वीडियो spectacle अउसके बारे में बहुत अच्छी परकार से बताया गया है अब देखे जैसे पहला पॉइंट कम्पलीट हुआ तो यहां पर मार कर रहा है आप इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगला वीडियो आपका अपने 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 हो जाएगा कि अढ़ियो नवीडी है भी पेला टीजिस इस पर राप पर तक्रेण अपने ने यहां बसकतर अचित करति दो नो सब्सक्राइए वंचाय और ढूर चाहिए है आपको स्पेड जैदा लग रहा ही आप यहां इसका सब्सक्राइब और वापिस आते हैं कि जो यह जो वीडियो जहां पर तयार किये जा रहे हैं इसमें कोई संदेह नहीं है कि यह एक एक्सपर टीम के दवारा टैयार किये जा रहे हैं तो टैली का जो एक्सपर टीम है वह आपको इस माइक्रो सर्टिफिकेशन कोर्स के अंदर आपको लाइव ट्रीनिंग भी देगा तो इस तरीके से अगर मैं ये कहूं जो शुरुआत में बात की कि अब आप टेली को कभी भी कहीं से सीख सकते हैं तो गलत नहीं होगा क्योंकि यह सारी चीजे आपको आपके मोबाइल फोन में मिलती हैं और मोबाइल फोन में आप कभी भी पढ़ाई कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात क्या रहेगी कि आप यहां से तो सारी चीज़े पड़ी ही रहे हैं और यदि आप हमारे इंसिट्यूट के थुरू एडमिसंस लेते हैं तो हमारे इंसिट्यूट के थुरू आपको एक विशेश चीज दी जाएगी और वो विशेश चीज यह रहेगी क जो टेली कंपनी की जो एक्सपर्ट टीम है वो तो आपको ट्रेनिंग देंगे और वो तो जो ट्रेनिंग देंगे उनका भी रिकोर्डिंग आपको मिलेगा और साथ के साथ मैं भी आपको ट्रेनिंग दूँगा तो आपको डबल बेनिफिट होने जा रहा है अगर मालीजिये अगर मैं अपनी लिए बात करूँ कि मेरे जो भी पढ़ाया जाएगा उसका भी recording आपके लिए प्रुवाइड किया जाएगा क्योंकि आज के टाइम में क्या हो गया समश्या हो गया कि जब आप फरी हो मैं भी जी हूँ मैं फरी हो आप भी जी हो तो हमारा जो बैच का टाइम हो आपस में मैची नहीं होता तो इसलिए सबी classes को record किया जाएगा आपके लिए वो recording provide किया जाएगा ताकि आप भविशे में आप मैं बात करूँ है इस course का जो सबसे मुख्योदेश है आपको TDS professional तयार करना एक TDS का एक ऐसा expert बंदा तयार करना जिसको जब वो companies के अंदर जाए तो उसको कहीं भी काम करने में कोई भी दिक्कत समश्या का सामना ना करना पड़े इस certification course का एक और बड़ा benefit है कि कल को जब आप किसी company में जाते हैं और अगर वहाँ पर TDS का काम होता है जो कि ज़्यादातर company के अंदर होता ही है तो वो कहते कि आपको TDS आता है तो आप कहेंगे हांजी आता है वो कहते को certification course किया है आप कहते हो नहीं किया अगर आपने नहीं ब पॉर्स वो company आपको करवा रही है जो के मैं कहूंगा sister concern company कहलो या group member company कहलो उस company का जिस company ने ये टेली software बनाया है तो देरना कीजिए अगर आप इसका benefits उठाना चाहते हैं तो जैसे शुरुआत में आपको बताया गया तो आप अगर उस benefit के अनुसार admission चाहते हैं इंडॉल् कि कल जो इस course का जो चार्जीज है वो change हो जाएगा तो मैं यहीं पर इस वीडियो को विराम देना चाहूंगा कि आप लोगों इस वीडियो को देखा आपको अच्छा लगा बोद बोद धन्यवाद शुक्रिया महरबानी सब बाख है